क्या आप भी अपने instagram को परमानेंट डिलीट करना चाहते हैं? तो ये वीडियो होने वाली सिर्फ आपके लिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कि instagram के अकाउंट को परमानेंट डिलीट कैसे करें। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर ले। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें instagram एप्लीकेशन पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं नीचे की तरफ प्रोफाइल का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर की तरफ हमें थ्री लाइन का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें एक ऑप्शन मिल रहा है हेल्प सेंटर, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं फिर से हमें एक ऑप्शन मिल रहा है हेल्प सेंटर, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर की तरफ हमें थ्री लाइन का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है मैनेज योर अकाउंट, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं नीचे की तरफ हमें डिलीट योर अकाउंट का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है temporary deactivate your Instagram account, उसके बाद दूसरा जो ऑप्शन है डिलीट योर instagram account और तीसरा है डाउनलोड योर इन्फॉर्मेशन। तो हमें टेम्प्रोरी डीएक्टिवेट पे क्लिक कर लेना है, यानी कि सबसे पहले वाले पे। अब यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर की तरफ हमें एक ऑप्शन मिल रहा है डिलीट योर अकाउंट, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करते ही देख सकते हैं सबसे ऊपर हमें एक ऑप्शन मिल रहा है एंड्रॉयड ऐप हेल्प, तो हमें इस पर क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ देख सकते हैं हमें एक ऑप्शन मिल रहा है मोबाइल ब्राउज़र हेल्प, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें डिलीट योर अकाउंट का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही यहाँ से बोला जाएगा एक रीज़न को लेने के लिए, तो यहाँ से हम किसी एक रीज़न को ले लेंगे। तो मैं यहाँ से सबसे ऊपर वाले रीज़न को ले लेती हूँ। उसके बाद देख सकते हैं नीचे की तरफ यहाँ पे बोला जा रहा है पासवर्ड को डालने के लिए। अगर आपको आपके instagram account का पासवर्ड याद नहीं है तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं, आपको करना ये है कि यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद हमें चलना है अपने फ़ोन के सेटिंग्स में। यहाँ पे आने के बाद हमें स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गूगल करके, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं सबसे ऊपर ही हमें एक ऑप्शन मिल रहा है मैनेज योर गूगल अकाउंट, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही अब हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं हमें सबसे कोने में एक ऑप्शन मिल रहा है सिक्योरिटी का, तो हमें इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करते ही अब हमें स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आ जाना है। आपको भी इस तरीके से स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर लेना है, तभी आपका अकाउंट परमानेंट डिलीट हो पाएगा। तो देख सकते हैं अब यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है पासवर्ड मैनेजर, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही देख सकते हैं नीचे की तरफ हमें instagram account का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पे आपको अपने फ़ोन का लॉक दे देना है। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे instagram का पासवर्ड इस तरीके से यहाँ पे सेव है। तो आप यहाँ से इसको देख सकते हैं और यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं। तो यहाँ से हमें कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद बैक करके हमें वापस से उसी पेज पे आ जाना है। अब यहाँ पे हमें अपने पासवर्ड को डाल देना है। तो जिस पासवर्ड को हमने कॉपी किया था उसको इस तरीके से यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद देख सकते हैं नीचे की तरफ हमें डिलीट का ऑप्शन मिल रहा है, तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। डिलीट करने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि आपका जो अकाउंट है वो एक महीने के बाद ही डिलीट होगा परमानेंट, यानी कि आज है ट्वेल्व मार्च तो ट्वेल्व अप्रैल को ही मेरा जो अकाउंट है वो परमानेंट डिलीट होगा। लेकिन आपका अकाउंट सर्च फील्ड में नहीं जाएगा। अगर कोई सर्च करेगा आपके यूज़र नेम या फिर आपके नेम को तो वो वहाँ पे शो नहीं करेगा। इसलिए इस बात का ध्यान रखना है कि आपको दोबारा से लॉगिन नहीं करना है। अगर आप तीस दिनों के अंदर दोबारा से लॉगिन करते हैं तो आपका जो अकाउंट है वो परमानेंट डिलीट नहीं होगा। तो अब हमें डिलीट पे क्लिक कर देना है। देख सकते हैं नीचे की तरफ हमें डिलीट का ऑप्शन मिल रहा है। अगर आपके फ़ोन में आपके instagram का पासवर्ड सेव नहीं हो तो आपको यहाँ से नीचे की तरफ देख सकते हैं फॉरगॉट पासवर्ड का ऑप्शन मिल रहा है। तो आपको यहाँ से फॉरगॉट पासवर्ड कर लेना है। उसके बाद से नए पासवर्ड को क्रिएट कर लेना है। उसके बाद उस नए पासवर्ड को डाल के आपको अपने अकाउंट को डिलीट करना है। बिना पासवर्ड के आपका जो अकाउंट है वो डिलीट नहीं हो पाएगा। तो अब हम डिलीट पे क्लिक करेंगे। डिलीट पे क्लिक करने के बाद अब हमें कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ओके का ऑप्शन मिल रहा है, तो आपको यहाँ से ओके कर देना है। मैं यहाँ से ओके नहीं करूँगी क्योंकि मुझे अपने अकाउंट को परमानेंट डिलीट नहीं करना है। सो आई होप कि आपको ये छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक भी करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं।